यह ना कहना बहुत असान है लेकिन करना बहुत मुश्किल है कितने लोगों ने डायलोग सुना है कि सबने सुना है और पता नहीं कितनी बार सुना है कभी सोचा है कि सिंपल से डायलोग का क्या असर होता है हमारे माइंड के ओपर यह हमारी उस लैंड के ओपर इसकी मैंने बा बाद आप क्या बोलने लग जाओगे ना मुम्किन है हो ही नहीं सकता मलब दी एंड तो यह जो मुश्किल वर्ड है ना इसने क्या किया हुआ है हम सब को पकड करके रखा ऊओ एक रथी की तरह बांध करके रखा हुआ है जैसे सरकस में हाथी होता है उसके एक रथी से बांध दिया जाता है जब वो चोटा सा होता है तो हाथी बैठ जाता है? कि मुश्किल है मैं नहीं तोड़ाऊंगा नहीं तोड़ाऊंगा आज वहाती बढ़ा हो गये भूचाए तो एक रस्टी और तंप है कि आसी अज़ार रस्टी को तोड़ सके लिगन कोशिशी कोशिश ही नहीं कर रहा है कि अगर कोई दीरे से जाए और उस हाती के कान में बोल दे कि अरे हो हाती तेरे में ताकत है एक बढ़ कोशिश करके तो देख तो तोड़ सकता है तो उस हाती को किती देर लगेगी उस रसी को तोड़ने में एक साल दो साल या एक सेकंड मी नहीं लगेगा यह होता है जितने भी beliefs जो किसी जूटकियो पर उपेज हैं उनको बनने में सधिया लगती हैं तूटने में एक सेकंड भी नहीं लगता जैके कि अब मैं आपको एक्जामपल्स दे रहा हूं कि जो भी जूटे बिलीव्स होते हैं वो कैसे तूटते हैं सद्धिक हैं सधियों से लोग मानते आये थे कि हमारी ज़रती वह फ्ट्राइट है फ्लाइट है हजारों सालों से लोग बोलते थे फ्लाइट फ्लाइट रात और तो रात किसी साइंटिस ने डिस्काइब साल पहले जो गोल धुझ सब Liz बिलीफ जो भी हमारे बने होए हैं वो सब जूट के ओपर बेजड है सब जूट है सत सामने आएगा और सारे बिलीफ तूटेंगे एक एक करके और कई बार जब जूट के सामने सच आता है तो कुछ लोगों को जटका लगता है बागी ध्यात और दुनिया को बहुत मज़ा भी आता है